Hallo farend, जैसे देख पा रहे हैं मेरे पास है T V S Xl 100 B S six F I वाली वेरिएंट है और आज इसको जिस सिचुएशन में कस्टमर मेरे पास लेकर आए हैं ये रिजेक्टेड गाड़ी है। दो से तीन जगह से ये रिजेक्ट होकर आई है और मेरे पास ट्रक में लोड करके लाया गया है। और यहाँ पे जैसे इसके इग्निशन को ऑन करके आपको दिखाएंगे तो यहाँ पे देखिए चेक इंजन लाइट का Error Code शो कर रहा है। जब इसका मैंने Error Code चेक किया कि कहाँ से इसका Error Code आ रहा है, तो इसका Error Code जो बिलिंग किया इसमें बहुत महंगी चीज़ ख़राब हो चुकी है, जिसका मैंने प्राइस डिसाइड करके देखा तो इससे पाँच से छः हज़ार की मैक्सिमम इसका प्राइस है। तो कहाँ पे इशू है, किस जगह से ख़राब हुआ, कैसे ख़राब हुआ, कस्टमर से मैंने बात की तो पता चला है कि इसका सबसे पहले कहाँ कहाँ पे कौन सी गलती किया और दो से तीन जगह क्यों नहीं बन पाई, क्यों इसको रिजेक्ट करके मेरे पास लाया गया, उसी के बारे में डिटेल में बताएंगे। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होगी, वीडियो में एंड तक बने रहिए, एक एक प्रोसेस के बारे में बताएंगे। और आपके पास इस तरह से गाड़ी जाती है तो क्या-क्या चीज़ आपको करना है और कौन-कौन सी गलती नहीं करनी है, और ये जो मैकेनिक भाई क्या गलती कर दी है जो कस्टमर को इस तरह से प्रॉब्लम फेस करना पड़ा। तो सबसे पहले बताते हैं क्या-क्या चीज़ इसमें प्रॉब्लम है और किस तरह से इसको हम ठीक करेंगे। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो में एंड तक बने रहिए, एक एक प्रोसेस के बारे में बताएंगे। वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और मेरे Channel को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि पर डे इसी तरह से टेक्निकल और हेल्पफुल वीडियो लाते रहें। चलिए फटाक से वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले प्रॉब्लम के बारे में बात करते हैं। कस्टमर जो है एक मैकेनिक भाई के पास ले गए थे। इसमें क्या हो रहा था कि हॉर्न का इशू था, हॉर्न गाड़ी का बज नहीं रहा था। उस सिचुएशन में क्या चीज़ चेक करना चाहिए था, यहाँ पे एक इसके जो पैनल के नीचे ऑलरेडी मैंने वीडियो बना रखा है, पैनल के नीचे एक फ्यूज लगा हुआ है जो ख़राब था और बंदे को पता नहीं चल पाया। उन्होंने क्या किया कि इसका यहाँ से एक जो पॉजिटिव वायर होता है इसको कनेक्शन लेके और इसके बॉडी पे टच कर दिया। उसके बाद से जो यहाँ पे Error Code आने लगा इस जगह पे और गाड़ी स्टार्ट नहीं होने लगी। और उस सिचुएशन में बंदे ने बहुत कोशिश की, इसमें नई बैटरी असेंबल की, जिस तरह से कस्टमर बता रहे थे। किसी को हम गलत नहीं बोल रहे हैं, बट आपके पास भी इस तरह से प्रॉब्लम आ सकता है, बुरा ना माने। कभी भी आपके पास प्रॉब्लम आए तो इस तरह से प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकालना है, ये मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। ये मैं कभी नहीं कहता हूँ कि कोई भी मैकेनिक भाई को काम पता नहीं या फिर वो नीचा है, इस तरह से मैं किसी मैकेनिक भाई को नहीं कहना चाहता हूँ। बट जिस तरह से कस्टमर बता रहे हैं बस वही क्लियरली आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं। हॉर्न नहीं बज रहा था क्योंकि इसका फ्यूज उड़ा हुआ था, मैंने देख लिया। उस सिचुएशन में इसका पॉजिटिव वायर लेके बॉडी पे टच कर दिया। और आपको पता ही होगा कि बी एस सिक्स या बी एस फोर की जो ये ISG starter वाली गाड़ियाँ होती है उसका बॉडी में कभी वायर टच नहीं करना चाहिए। करंट भी चेक करना हो तो आप मल्टीमीटर से चेक करें, अगर बॉडी में टच करके चेक कीजिएगा तो हंड्रेड परसेंट शॉर्ट सर्किट होना ही होना है। तो क्या हुआ कि जैसे ही बॉडी में टच किया इस जगह पे तो इसका यहाँ पे control unit ISG starter जो इतना बड़ा लगा होता है जिसका प्राइस मैक्सिमम पाँच से छः हज़ार रुपये होगा, वो यहाँ से उड़ गया। यानी कंप्लीट स्मोक निकलने लगा, धुआं निकलने लगा और एकदम महकने लगा।
उसके बाद से देखिए आप, अगर आप देखें तो किस तरह से छेड़छाड़ किया गया है। ये यहाँ पे जो हमारे मैकेनिक भाई सोच रहे होंगे इस, ये फ्यूज बॉक्स है, बट ये एक तरह से एक डॉइड लगा हुआ है, ये फ्यूज बॉक्स नहीं है। फ्यूज बॉक्स की अलग से वीडियो बनाए। यहाँ पे एक फ्यूज बॉक्स फ्यूज लगा हुआ है, एक यहाँ पे लगा हुआ है और एक इसके हेडलाइट में लगा हुआ है। तो ये तीन जगह पे आप फ्यूज चेक करें, इसको ना खोलें, ये यहाँ पे डॉइड लगा गया है। यानी बहुत ज़्यादा परेशानी होने के बाद उन्होंने इनकार कर दिया। फिर ये दो से तीन गैराज में ले गए, नहीं बन पाई गाड़ी। आज हम फाइनल गाड़ी को स्टार्ट करेंगे। जैसे अभी देखिए इग्निशन को ऑन किए, देखिए यहाँ पे Error Code चेक करा। अभी हम इसमें सेल्फ यूज नहीं कर रहे हैं, क्योंकि जैसे ही सेल्फ यूज करेंगे जो भी हमारी बैटरी थोड़ी बहुत चार्ज है वो भी डिस्चार्ज पड़ जाएगी और क्या होगा कि यहाँ से स्मोक निकलने लगेगा, बहुत ज़्यादा स्मोक निकलता है। तो फाइनल हम प्रॉब्लम के पास ले चलते हैं, कहाँ पे गलती कर दी हमारे मैकेनिक भाई ने। तो एक बार आपको हम दिखाते हैं। देखिए स्मोक निकलेगा इसलिए हम सेल्फ यूज नहीं कर रहे हैं। देखिए एकदम अजीब सी स्माइल आ रही है, एकदम महकने जैसी स्माइल आ रही है। तो चल चलिए आपको हम दिखाते हैं इसको ओपन करके। तो सबसे पहले इसको ओपन करने के लिए आपको हम दिखाते हैं इसके सारे चीज़ों को। Error Code तो आ रहा है कि I S G starter ख़राब है, मैंने तो Error Code चेक कर लिया। हम कोई भी चेक चीज़ चेक करने से पहले Error Code चेक करते हैं क्या चीज़ इसका Error Code आ रहा है। तो Error Code अगर आपको चेक करना नहीं आता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया, वहाँ से जाके आप देख सकते हैं इसका Error Code कैसे निकालना है। तो Error Code में पता चल गया इसका I S G starter ख़राब है। तो यहाँ पे इसको इस तरह से ओपन करेंगे, इसके दो बोल्ट एट एम एम के और यहाँ पे साइड पे बिना टाइम वेस्ट के चले फटाक से ओपन करते हैं। चलिए फटाक से इसके स्क्रू को यहाँ से रिमूव कर लेते हैं। तो एक इस जगह पे स्क्रू है और एक नीचे, इसी तरह से सेम अपोजिट टाइम ओपन करना है। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए हम ओपन कर लेते हैं और मेन टॉपिक को कवर करवाते हैं कि कहाँ पे गलती कर दी है कस्टमर भाई ने। ये देखिए इसके पैनल के दो स्क्रू उधर से भी मैंने ओपन कर लिया, ये ओपन हो गया। अब एट एम एम के स्पैनर की मदद से ये दो बोल्ट ओपन करेंगे। तो चलिए इसको ओपन कर लेते हैं। बहुत ज़्यादा परेशानी हुआ होगा मैकेनिक भाई को, बट प्रॉब्लम का सोल्यूशन नहीं निकल पाया। कोई दिक्कत नहीं होती है कभी-कभी। ये दो बोल्ट हम यहाँ से ओपन करते हैं, एक उधर लगा हुआ है, एक इधर लगा हुआ है। दोनों को ओपन करते हैं, उसके बाद आपको हम I S G starter के पास ले चलते हैं। ओपन हो गया, इसको इस तरह से पुश करेंगे निकल आएगा। अब देखिए गलती कहाँ कहाँ पे गलती की है। ये देखिए इसका I S G starter है और हमें क्यों लगता है कि इसके अंदर से जैसे ही स्मोक टाइप का निकला होगा, मैकेनिक भाई समझ रहे होंगे कि यहाँ से इसका लीक आ गया। लीक हो गए जाने के कारण सोचा होगा, यहाँ पे देखिए एमसील लगा दिया गया। सबसे पहले इसको ओपन करते हैं सारे सर्किट को।
ये सारा सर्किट मैंने निकाल लिया और देखिए कहाँ पे लापरवाही, इस तरह से गलती ना करें। कोई किसी भी कस्टमर भाई को भी भरना पड़ जा रहा है पाँच से छः हज़ार रुपये, तो आपके पास गाड़ी आती है तो इस तरह से ठोक ठाक ना करें। ये देखिए इस जगह पे स्क्रू ड्राइवर से हीट किया गया, इसके अंदर हॉल करके इसके ऊपर एमसील प्रेस कर दिया गया ताकि कहीं से लीक प्रूफ ना दिखे, ब्लैक में ब्लैक दिखे और कस्टमर को पता ना चल सके ये चीज़ ख़राब है। उनके पास से गाड़ी कंप्लीट ले आया गया है। ये देखिए ये complete I S G starter unit जो होता है एकदम ख़राब हो चुका है और इसका हम प्राइस आपको दिखाते हैं। कंप्लीट नई I S G S G start लगाएंगे और गाड़ी को स्टार्ट करेंगे। तो दोस्तों देख पा रहे हैं यहाँ पे आपको दिख पा रहा होगा कंट्रोल यूनिट I S G, इसका पार्ट नंबर ये है। यहाँ पे प्राइस देख पा रहे हो अड़तालीस सौ चौदह रुपये, यानी कंप्लीट पाँच हज़ार रुपये। इतना ज़्यादा प्राइस वाला एक छोटी सी गलती की वजह से, सिर्फ बॉडी में टच कर देने की वजह से पाँच हज़ार रुपये भरना पड़ रहा है। तो इसको चलिए अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। पहले इसलिए कट कर दिए, इसमें दो मॉडल आता है, एक वाइट सिल्वर कलर का I S G होता है, एक ब्लैक कलर का I S G होता है। तो ये ब्लैक कलर का मैंने मंगवाया है। आफ्टर मार्केट मैंने बहुत रिसर्च किया बट नहीं मिल पाया। ये देख पा रहे हैं इसका ब्लैक कलर का I S G और ये कंप्लीट इसी को हम असेंबल करते हैं और आपको हम दिखाते हैं। जब भी इसको असेंबल करें आपका इग्निशन ऑफ होना चाहिए। तो इसके सारे सर्किट को हम इस जगह पे असेंबल करके और गाड़ी को फाइनल स्टार्ट करते हैं और आपको हम प्रूफ के तौर पर दिखाते हैं कि इसी से हमारा इरिटेटिंग प्रॉब्लम था। और हम ये नहीं बोलेंगे क्योंकि चालू गाड़ी थी, ये हम नहीं बोलेंगे कस्टमर इसको ख़राब करके ले गए थे, ये हम बोलेंगे कि इसको मैकेनिक भाइयों ने ख़राब किया है, क्योंकि गलती कर दी है ना। किसी को बुरा लगता हो तो उसके लिए सॉरी, बट गलती इस तरह से ना करें। जब भी आपको चेक करना हो तो आप मल्टीमीटर यूज करो कि करंट आ रहा है कि नहीं, करंट का सप्लाई है कि नहीं, बॉडी अर्थ में आपको देने की गलती ना करें। तो यहाँ पे देखिए इसको लगा दिए और इस वाले सॉकेट को भी लगा दिए और एक और कपलर इसका शायद अंदर चला गया, उसको भी हम बाहर ले लेते हैं। यहाँ देखिए ये और ये I S G डालेंगे और हमारी गाड़ी का होगी सेल्फ से स्टार्ट हो जाएगी। ये देखिए कंप्लीट लगा दिए और ये इसका ओल्ड वाला यूनिट देखिए यहीं पे इसको हीट करके तोड़ा गया था ताकि ये प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकल आए। यहाँ भी एक एक्स्ट्रा कपलर होता है। तो चलिए ये यहाँ पे असेंबल कर दिए, बिना टाइम वेस्ट किए हम स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड फाइनल इसके इग्निशन को ऑन करते हैं और ये इसलिए भी Error Code शो कर रहा है इसको लगाने के बाद क्योंकि बैटरी थोड़ी सी डिस्चार्ज हो गई है, बहुत ज़्यादा यूज करने के बाद तो डिस्चार्ज होगी हो। और यहाँ पे देख पा रहे हैं इसकी बैटरी मैंने रिप्लेसमेंट नहीं किया, वही बैटरी है और आपको हम यूज करके दिखाते हैं। ब्रेक प्रेस करो। तो फ्रेंड हमारी गाड़ी का जो है लगाने के बाद, गाड़ी हमारे आईएसजी लगाने के बाद स्टार्ट हो गई। सिर्फ यही प्रॉब्लम था इसमें और कुछ इशू नहीं था। और इसको ख़राब करने का वही रीज़न था जो सिर्फ बॉडी में। तो आपके पास भी इस तरह से आईएसजी वाली जाती है, Honda S P one twenty five या फिर होंडा ड्रीम डिलक्स या होंडा साइन, इस तरह जो आईएसजी स्टार्टर वाली गाड़ियाँ जाती है उसमें बॉडी में हरगिज़ टाइट ना करें, वरना आपका ये उसका तो और महंगा होगा। ये तो थोड़ी कम कॉस्ट का क्योंकि लो बजट की गाड़ी है, उसका और ज़्यादा प्राइस होगा क्योंकि उसमें आर आर यूनिट और L E D headlamp unit complete इसी से होता है। तो अब पता चल ही गया कि इस तरह से प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकालना है। ये वेस्ट चला गया कंप्लीट।
ये रिपेयर भी नहीं होता क्योंकि देख पा रहे हैं कहीं से इसका स्क्रू वगैरह कुछ लगा हुआ नहीं, कंप्लीट सीज पड़ जाता है और same to same part number मिला के इसको लाया गया। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि पर डे आप सभी के लिए बी एस फोर और बी एस सिक्स के रिलेटेड वीडियो लाते रहें। एक बार फाइनल आपको स्टार्ट करके दिखाते हैं। सेल्फ मारो। तो अभी देखिए कहीं से कुछ स्मोक वगैरह नहीं निकल रहा, कोई धुआं वुआं नहीं। पहले बहुत ज़्यादा स्मोक निकलता था ये सेल्फ यूज करने से क्योंकि ये हीट होकर जल गया था। चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।